ऑफान इसमें आगे बात करेंगे इलेक्ट्रिकल पोईंट मसिंग करता है इसको आपन बोलता है और इसमें पॉइंट एंड ग्रोसिंग के चाउट तो इसमें दौ स्वीच होता है प्रवाइट करते हैं तो यहां पर अपन प्रवाइट की बाद करेंगे तो प्रवाइट के अंदर बिसिकली क्या चीज़े होते हो थोड़ा सा अपन यहां देख लेब है यह आपका एक पट्री है अपर आपको दूसरे अब यहां पर यह पोइंट में क्या क्या चीज़े होती है तो इसमें पॉइंट जो लगा इसमें आगे का जो पॉइंट होता है, इसको अपन SCJ के नाम से जानते हैं, एक नंबर, दो नंबर जो स्लिपर होता है, और जहां पर आपकी मोटर लगेगी, यानि टंग्रेल जो लगी वो तीन नंबर स्लिपर पे होती है, और मोटर जो इंस्टोल जाते हो, तीन और चार के इलेक्ट्री के लिए ओप्रेटेट पॉइंट लगाता है, और आज की डेट में थिक वेप सीच टी डब्लूएस बूला जाता है, जहां पर आपको 130 केमपे से ज्यादा है की स्पीड गाड़ी चलानी है, यानि इंटरलोकिंग 4 की बात करेंगे, जहां पर आपकी गाड़ी आपका जो फिक्षर के साथ कनेक्ट होता है, और टंग रेल जो फ्री होती है, तंग रेल दोनों एक साथ चले, उसके लिए यहां पर एक इस्टेचर जो फ्रो रोड से कनेक्ट होता है, जब अपरेट करोगे तो लिवर से कनेक्ट रहेगा, मोटर से अपरेट करोगे तो मोटर की जो फ्रो रोड है, उसके साथ कनेक्ट होता है, उसके बात इस की लोकिंग करने के लिए इसके अंदर लोकिंग स्लाइड काम मिली जाती है, और पॉइंट की पोजीशन को इलेक्टरिकली चेक करने के लिए या इंडिकेशन लेने के लिए इंडिकेशन श्लाइड का का प्रियोग किया जाता है। का पेंडुल की काम में लिया जाता है तो यह थोड़ा सा इसके बारे में था अब आते हैं कि यह इलेक्ट्रिकली जब ऑपरेट करेंगे तो पॉइंट में ऑपरेशिन का सीक्वेंस क्या रहता है तो इसमें यह चार है जो भी मैंने और एल्ब में जो बात की हुई तो पॉइंट लास्ट कंडिशन में क्या रहेगा किसी ने किसी पॉजिशन को डिटेक्ट कर रहा रहता है तो सबसे पहले वह दिटेक्शन कॉंटेक्ट्ट आपके क्या हूंगे ओपन होंगे यानि ब्रेक होगा अपन होना यानि उसको नीए कोई भी motor operated point हो और एक आपका जब किसी वज़स से obstruction आ जाता है तो वाप पर आपकी gear assembly क्या करती है slip करती है तो slipping current जो रहेगा obstruction के दोरा तो normal working current और obstruction जो current है उसके बीच का जो difference है वो अब आपके पास जो electrical point machine जो लग रही है यह अपने पास दो तरह के आती है जो thrust के आदार पे दूपागों माटा गया है एक आपका आता 143 mm stroke की जिसको low thrust machine के नाम से जानते हैं और एक आपका आता 220 mm जिसको high thrust machine के नाम से जानते हैं इसको पन बूल चाल की पासा में थिक whip switch की machine या थिक whip switch में लगने वाली machine के नाम से भी जानते हैं तो यह high thrust की आपका आपका निए को आपका से अफ्सीन होती 220 mm और 143 mm जी तो नौर्मली ब्रोड़गेज जैसे आजकी डेटर में सभी ब्रोड़गेज ही है तो फ्रत्रस्ट की जो machine लगते ब्रोड़गेज में वो 143 mm का श्टूक देती है और हाई थ्रस्ट की जो मसीन लगते वो 220 mm का तो यह होगी आपका उसके बाद आप इसमें आऊगे तो इसका स्पेक दे रखा है इलेक्ट्रिकली चेक करने के लिए जितने भी डिवाइस आपकी रिले हो चाहे आपका केबल हो चाहे इलेक्ट्रिकल गीट हो आपका आइडेसो का स्पेक है उसके अंदर इसके टेस्टिंग इलेक्ट्रिकल की जो परामेटर है वो उसके हिसाब से होना चाहे पॉइंट मसीन जो काम में लेंगे अपन चाहे हाई थ्रस्ट हो चाहे लो थ्रस्ट हो उसका जो नॉमिनल ओपरेटिंग वूल्टेज है वो 110 करेद सकता हएं दिए 310 डी सी मोटर अपनी काम में लेता है और एक आपकी जो जो मशीन होते इसको रोटरी टाइब लोकिंग भी बोला जाता है और हाई थ्रस्ट के अंदर जो लोकिंग होता है इसको अपन क्लैंप लोकिंग बोलता है लोकिंग का जो अरेंग्मेंट होता है, वो clamp type locking कहलाता है, तो यह इसमें कुछ चीज़े हुई है, आपके electrical point machine के उपर, जो contact जो लगती है, जो उस point machine को operate और detect करने के गाम करती है, उसको अपन, क्या बोलते हैं, इसको ED के नाम से भी जानते हैं, या detection and controlling, assembly के नाम से जानते हैं, जिसमें आपके controlling contact और detection contacts होते हैं, और वो जो contact होते हैं, वो heavy duty contact कहलाते हैं, और उसमें एक feature होता है self wiping, यानि वो oval safe में होते हैं, और जो operation होते हैं, तो इस तरह से move करते हैं, कि वो खुदी ही अपना cleaning करते हैं, जैसा अगर मानलो कोई carbon dust जमा हो गई है, तो वो खुदी उसको clean करेगा, brass की strip के उपर लगे रहते हैं, और electrical point machine के अंदर एक rack and pinion के assembly आती है, वो rack and pinion के क्या करते हैं, मोटर का जो moment होता है, वो rotary moment होता है, और यह उसको linear moment में convoid करती है, क्योंकि point जो आपका linearly move करता है, फिर इसमें इन्होंने parts दे रखे हैं, parts का तो अपने basically कोई question पूसता नहीं है, तो भी मोटा मोटा देख लेता है, इसमें आपकी यह जो होती है, सबसे last में, जैसे ही आपकी point machine में आप जो खड़े हो, तो इधर यह जो handle दीख रहा है, इसको अपन crank handle बोलते है, इसको क्या बोलते है, crank handle, जब भी आप यहां खड़े रहते हो, यह crank handle box होता है, जिसको अपन cut out switch के नाम से भी जानते हैं, या CH box के नाम से जानते हैं, और crank handle की चाबी जो है, वो station master के control में होती है, यह handle भी station master के custody में रहता है, और उस समय साइट पर unauthorized कोई operate ना कर ले, तो उसके लिए क्या करते हैं, यहां पर यह अलग-अलग चाबी का combination जो होता है, यह एक चाबी निकाल के लिए और दूसरे में नहीं लगनी चाहिए, यह इसमें ensure किया जाता है, तो यह अलग-अलग wards की आती है, crank handle, cut out switch के अंदर, इसको बोलता है CH की, और यह crank handle हो गया, इधर से जब आप खड़े होते हो, तो इसमें सबसे last में जो road होती है, इसको throw road बोलता है, फिर उसके पास में जो होती है, इसको locking slide बोला जाता है, और सबसे last में जो है, यह ED के अंदर जो होती है, इस और एक अपन, cements point machine के नाम से जानता है, दोनों में difference किया है, खाली locking slide के number गाया, यहाँ पर अभी मैं आपको जो बता रहा हूँ, throw road एक होती है, दू locking slide होती है, दू detection slide होती है, यानि total 5 slide इसके अंदर आती है, total 5 slide होगी, और cements की जब बात करेंगे, तो cements के अंदर जो होता है, उसमें 4 slide ही आती, बस यह difference है, IRS type में, और cements में, तो cements के अंदर जो total slides रहेगी, आपके 4 ही रहेगी, जिसमें यह locking slide है, वो एक ही होती है, यह खाली द्यान रखना है, objective drive में पूझा जा सकता है, कि cements में locking slide कितनी होती है, एक ही होती है, और IRS type में locking slide कितनी होती है, वो 2 होती है, फिर आपका reduction gear assembly होता है, reduction gear assembly का का गाम है, motor का जो high operation moment जो होता है, उसको control करके देना, क्योंकि point आपका देरे-देरे move करता है, तो एकदम speed से होना चले, उसको यह protection करने का का काम करता है, तो reduction gear assembly होती है, इसमें अपने question के आएगा खाली जो आते हैं, वो ही देखता है, इसमें, crank handle की मैं बता चुका हूँ, इसमें यह different wards की आती है, यह crank handle होता है, jet safe का, यह crank handle क्या करता है, आपके point machine का mechanically operation करने के लिए कामे लिए आता है, इसका use generally upon जब power supply fail हो जाती है, या maintenance के दोनान करता है, मोटर जो रहेगी, वो आपकी split DC series मोटर क्यालाती है, split की बोलते हैं, उसके अंदर दो split, यानि अलग-अलग field होता है, normal के लिए और reverse moment के लिए, और electrical specification आपका जो रहता है, वो S37 को यह follow up करता है, rate rate जो supply मैं ने बताया था 110 volt, normal जो supply है, nominal, 110 volt DC रहेगी, और वो plus minus 25% रहता है RPM आपका 1700 रहेगा, rated current जो होता है, वो आपका 5.3 ampere रहेगा, maximum जो जाएगा, 8.5 ampere रहता है, operation time जो होता है, वो 4-5 second होता है, यह एक motor रहता है, normally अपन जो लगाता है, motor series में लगाता है, तो WGR जो सुनिश्चित करता है, या Siemens की अंदर, वो आपका 10 second से कम नहीं होना चाहि यह, फिर आपके यह motor की जो power होती है, rating, वो आपके 440 watt की आती है, और इसके अंदर gear oil में जो oil यूज करते हैं, वो SAE 30 टाइप का oil यूज करते है, देखो आप यहां पर 30 आया, ELB के अंदर जो लेते हैं, वो SAE 90 लेते हैं, यह थोड़ा सा ध्यान रखें, confusion नहों है, इसमे gear जो होता है आपका यह, इसके उपर आपके 92 teeth होता है, और motor का जो pinion होता है, उसके 12 teeth होता है, और यह actual में gear जो total है, वो 270 degree move करता है, यह दियान रखें, यह पुछा जा सकता है, और इसके द्वारा आपका जो maximum stroke जाता है, वो 143 mm का जाता है, फिल्ड में, और यह rack and pinion assembly के द object type में एक हाली 3 question है, कि man gear remote यह उसमें किटरती थी था है, 92 है, pinion motor की जो होती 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 है, और यह man gear जो rotate करती हो, 270 degree तक करती है, फिर एक इसमें snubbing के लिए, यह mechanical fusing का puke किया जाता है, यह object type में आता है, difference between normal operating current और obstruction operating current, इसमें जो difference है, वो 0.5 ampere से कम नहीं होना चाहिए, अगर कम है तो उसको अपन को change करना है, तो आपके जो clutch अंदर लगा होता है, इसको clutch assembly बोलता है, इसके द्वारा adjust current को किया जाता है, तो फिल्ड में नहीं करते हैं, यह workshop में ही किया जाता है, यह आपका थ्रो रोड का इसके जरूरी पड़े लिया, यह है आपका ब्रॉड गेंज के अंदर जो आपनिंग है, वो 115 mm है, और इसमें tolerance जो दे रखा, प्लस माइनस 3 mm का दे रखा है, और thick wave switch के अंदर जो point की opening आती है, वो 160 mm आती है, इसके अंदर भी आपका जो है, प्लस माइनस 3 mm भी आ हुआ हुआ है, अब आपका इसमें thick wave में यह भी पूछा जाता है, वो high thrust की जो motor होते है, उसमें 220 mm का thrust होता है, तो इसका moment कैसे रहेगा, वो ऐसे रहेगा, 60, unlock के दोरान चलेगा, 100 आपका tongue rail move करेगा, और वापका 60 जो रहेगा, last में locking के लिए चलेगा, इस तरह से आपका 220 mm का moment हो जाता है, और यहां पर आपका क्या ideal पहले चलता है, शुरू में, जो आपकी throw road होती है, उसमें ideal stock generate होता है, और वो ideal stock depend करता है आपके opening के ओपर, side पर opening कितना है, तो total stock है 143 mm है, और आप उसको opening को difference घटा देंगे, तो जो होगा, वो ideal stock कहलाता है, normally यह 25 mm के आसपास रहता है, detection contact अंदर वाले होते हैं, और बाहर वाले जो होते हैं, वो controlling contact के नाम से जाने जाता है, थोड़ा सा यह ध्यान रखे लें, और detection contact, और detection contact, और detection यह जो top roller उपर वाले हैं, जिदर का detection contact बनेगा, उदर का ही top roller notch के अंदर गिरेगा, अब इस्टोलेशन का देख लेते हैं, क्या क्या रहता है इसमें, तो पहली जो इस्टेशर बाहर होती है, electrical जब बात करेंगे, तो उसका जो hole होता है, वो toe से, यानि जो आपकी टंग्रेल का मुह है, वहां से इसका जो इस्टेशर बाहर का जो hole आता है, वो 400 सिथर इसमें आपको जो वहां से मोटर का संटर होता है, वो तो यह पूचा जा सकता है थोड़ा सा इसका ध्यान रख लें और एक आपका इसमें question जो बनता है तो से आपका जो पी ब्रेकेट जो लगेगा डी ब्रेकेट जिसके उपर आप detection और ये लॉकिंग स्लाइड को connect करोगे इसका जो hole है first वो तो से 22.5 mm की दूरी पर आता है तो यह parameter एक बार आप थोड़ा सा देख लेना installation के दूरा यह मैंने बताया था यह जो किनारा है वहां से 22.5 mm की दूरी पर जाए रहे है इसमें और कुछ question नहीं बनता है यह पूझा जा सकता है WGR जो होती है कट आउट जो करता है तो फीड आपका दस से कंड से कम नहीं होना चाहिए यानि WGR है वो दस से कंड से ज्यादा टाइम तक पिकप रेने चाहिए उससे पहले इसलिए दिया जाता है कि मांदो अगर वो पहले ड्रोब होगी सप्लाइब कर जाएगा तो फील्ड में पॉइंट जो प्रॉपर ऑप्रेट होना चाहिए वह वहां पर नहीं क्योंकि सीरीज में नॉर्मली अपन गाम में लेते हैं वह एक मोटर पॉइंट का ऑप्रेशन में चलने में जो चार से सब्सक्राइब करते हैं तो ऐसा नियों फेल्ड पर पॉइंट पूरा ओप्रेट होने से पहले हो सप्लाइब कर जाए तो उसके लिए अपन उसके जो डबलू जी आर रिले के द्वारा अपन यह इंशर करते हैं कि जो ऑप्रेशन की सप्लाइब जा रही है वो दस सेकिंड मिनिमूम आपे जानी चाहिए उससे पहले कट नहीं होना चाहिए तो यह दस सेकिंड से ज्यादा ही रहता है अभी आज की डिट में लेटेश्ट में यह 14 सेकिंड से अधिक लेटर रहा है ता उसमें 14 सेकिंड कर दिया है लेकिन वह एक्चुल में रिले वाई जोगा अपन किता में 10 सेकिंड लिखा रहे तो आप 10 सेकिंड इसका आंसोर लिखेंगे जो टाइमिंग है वह 10 सेकिंड से कम नहीं होना चाहिए तो यह तो इलेक्ट्रीकल का जो है वह आपका पिया यारारे में पढ़ा दिया होगा रिले का जो सीक्वेंस है एक यह में यह पूछा जाता है कि मिनीमम आउट्पुट और इंपुट में कितनी रिले काम आती है तो आउट्पुट में मिनीमम आपकी तीन है वैसे कहिए अलग-अलग सरकुट बनाते हैं वह चार या पांच हो सकता। नॉर्मली यह पूछा तो यह आउट्पूट जो देता है वो तीन आउट्पूट देता है मोटर को कंट्रोल करने के लिए और फिल्ड से वापस जो इन्पूट लेगा वो दो लेगा जिसको अपन NWR और RWR के नाम से जानता है यह NWR, RWR जो है यह एक्षिल में आपका वाइटल इन्पूट क्यालाता है और तीन जो जाएगा यह वाइटल आउट्पूट क्यालाता है एक्षिल में NWR, RWR और एक WCR होती है इसमें मिनिममम यह तीन रहता है इसमें और अब भी आज कल गएंगे सर्केट अलग अलग बनाते हैं या जो भी है तो उसमें ज्यादा हो सकती है नॉर्मल्ली जो काम में लेते मिनिममम उसे यह में जो किक्टे इंपूट या आउट्पूट के द्वारा आपन एक पॉइंट मसीन की सफ़ले को गंड्रोल कर सकता है तो उसमें यह तीन आउट्पूट रहेंगे वाइटल आउट्पूट क्यालाता है यह अब्जेक्टिव टाइप के लिए थोड़ा साप के लिए अभी मैं बता रहा था नॉर्मली जो एक सो पंद्रा एमेम होता आपका और तीन एमेम अपन इस्प्रिंग के अर्जेस्ट करने के लिए देते हैं तो 143 से यह जब आप लैस करोगे तो नॉर्मली आइडियल जो इस्टोग होता, वो 25 होता है, यह आईडियल कंडिशन है एक्ष्ष्षल में यह बेरी करता है यह डिपेंड करता आपके उपनिंग के ऊपन अपन तूपन अगरेगर होगा तो यह आपका आईडियल इस्टोग भी होगा कि नॉर्मली पॉइंट मसीन को जब भी अपन इस्टॉल करेंगे तो हाइयर स्पीड हिस पे जाती नॉर्मल कंडिशन में उस साइड में पॉइंट मसीन को लगाए जाता है यह ध्यान लगना एक इसका मेंटर इस्टॉल पूछा जाता है आपका जो जोईंट इन्स्पेशन होता है वो खार्टरल है कि पहले को जैसे नॉल्स से सटॉल उन इसट छॉड्टर को सॉर्चान ऑर कि अग्यान इसो जो next quarter वाल आएगा तो वो आपका इंचार्ज करेगा इंचार्ज सिग्नल और इंचार्ज और point machine जो है वो मैंने तीन और चार्ज लिपर पे लगई जाती है बताई दिया आपको और एक इसमें यह पुझा जाता है maintenance schedule में आपका यह जोएंट यह बता दिया मैंने quarterly है यह EP3 schedule में आता है और एक आपका आता EP5 जिसको पन क्रेंग एंडल या P6 बूलते दे पहले तो इसके अंदर अपन क्या करता है CH की टेस्टिंग करते हैं आपका एक इंसुलेशन यह पॉइंट के मिगर से टेल पी आपका इंसुलेशन टेस्टिंग और EP4 के अंदर ओइलिंग ग्रीसिंग चेक की जाती है और EP3 schedule में मैंने बता आता है joint point and crossing का inspection होता है यह quarterly रहेगा यह schedule थोड़ा सा याद रख लाए और EP2 के अंदर अपन क्या करते हैं पॉइंट के parameter चेक करता है तो इसमें आपका जो normal working current और obstruction current जो है उसमें जो difference से वह 0.5 चेंपियर से कम नहीं होना चाहिए दूसरा आपका जो time है WGR का यानि फीड जो है वो 10 सेकेंड से पहले नहीं कटनी चाहिए तो यह आपका एक schedule हो गया इसमें फिर यह पूछा जाता है कि point में oil जो डालता है lubrication के लिए 100 ml डाला जाता है ऐसे ही 30 जो आपको maintenance schedule दिया गया है EP3 के अंदर इसको और EP4 में इसको डाला जाएगा पिर obstruction test जब चेक करते हैं तो यह 5 mm का test रहता आज की data में आपको दूई test बताना है पांच और 1.6 का जब करते हैं तो लौक भी आना चाहिए और detection just make होना चाहिए और 3.25 का अगर पूछ भी लेता है तो आपको यह ध्यान करना है इसमें लौक आ जाता है लेकिन detection just break होता है जबकि 1.6 में क्या होता है डिटेक्शन just make होता है तो यह आपका एक इसमें हो गया एक पीवे में आपका यह भी पूछा जा सकता है आपका जो इस्टेचर बार जो होती है और रेल का जो बॉटम में इसके बीच का जो गेप है यह मिनिममम 1.5 है और मेक्जिमम 5 mm कर दिया इस यह टेस्ट बताया था पांच एमम कही टेस्ट करते हैं पांच मेंने बताया था लोकिंग भी नहीं आना चाहिए और डिटेक्शन भी नहीं बनना चाहिए और 1.6 जो टेस्ट होता है इसको गोगेज टेस्ट बुलते है यह दियान रखे और पांच वाले का एको अधर नामे नों गोगेज टेस्ट तो अग्जेक्टियों कुछा जाए तो यह थोड़ा ध्यान रहें, no go gauge test का मतलब होता है 5 mm का test, और go gauge test का मतलब होता है 1.6 mm का test, यहाँ पर इनोंने statements point का बता है, एक हाँ, इसमें आपका जो IRS point machine होती है, यह दो तरह की आती है, AC community की आधार पर, आजकल आ रही हो गया है, तो एक आती है आपकी 107 और एक आती है आपकी 400 जबकि cements में 3 आती थी, 160, 300 और 400 जिसको A और B और C के नाम से जानते हैं, तो cements में भी obstruction current और उसमें कोई फरक नहीं पड़ेगा रेटिंग में, खाली एक जो फरक है वो मैंने आपको बताया था, कि आपका जो locking slide है वो एक ही इसमें आती है, detection slide दो होती है, locking slide एक होती है, भागे इसको भी 3-4, हाँ, एक इसमें यह रहता है, कि sleeper के बीच का space, यह आपका point machine बाइस change होगा, तो यह आपका IRS type machine जब होती है, तो उसके लिए 715 कहां में लेते हैं, center to center, जो space है, तीन नंबर और चार नंबर sleeper के बीच का, यह आपका 115 से कमनी होना, यह आता था 685 mm, और thick wave switch के अंदर यह 745 mm होता है, तो यह sleeper का space ध्यान रखने, बाकी आपकी चाहिए सिमेंस पोइंट मसीनों, चाहिए आपका IRS, पहली जो stature बाहर होती है, जिसको mechanical में leading stature बूलते थे, आज की date में आपन फर्स्ट इस्टेचर बाहर बूलेंगे, जो आपके टंग से पहली बाहर, जो फर्स्ट सबसे पहले लगी होती जो दोनों टंग रिल को जोड़ती है, और जहां पर आपका L ब्रेकेट लगा रहता है, तो फ्रो रोड के दौरा वो मूह करता है, उसका जो होल है, वो 470 mm पे होता है, मिनिमम जो वोल्टेज है आपका पॉइंट मसीन का, यह एक्चिल में सिम्मेंस और एरस दोनों पर काम करेगा, 60 वोल्ट डी-सी होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए, यह भी पूछा जा सकता है, नॉमिनल मैंने बतायाता है, 110 वोल्ट प्लस माइनस 25 होता है, और मिनिमम आपका 60 वोल्ट रहेगा, एक आपका जो गोगेश टेस्ट या जो अब्सक्शन टेस्ट या गेश टेस्ट जो करेंगे, वो एक्चिल में टो जो होता है, मूझ जो होता है, टंग रेलगा, वहां से 150 mm की दूरी पर किया जाता है, एक सो पचास mm की दूरी पर किय पर किया जाता है, तब किया जाता है, उसके बाद आपके हर 10,000 ओपरेशन के बाद इसको करना होता है, यह अपना जो मैंटने शेडूल दिया, उसके हिसाफ से करना है, यहां पर किताम इनों ने दे रखा है, बाकि यह ओल, ओल, यह कोई नहीं बूचे आपको, यह इस 25 आपका तिक विफ यह रहता है सेंटर डू सेंटर, फिर आपके यह जो टंगरिल जहां पर आपने इस्टोल की है, यह जो Сलिप्र है, यह तीन और चार नमबर कहलाता है, सलिपर के उपर नमबर लिख्या कैना है, और यह आगे जिस जगे जाओगे आप, यहating से चैन लाप और यहां पर आप जब देखोंगे टंग रेल जो है वो तीन नमबर स्लिपर के बीच में यहां पर जो गेप है यह 25 अमेंट से कम नहीं होना चाहिए और यह आपका यह जो होल करते हैं तो टंग रेल के बोटम से जो इसकी हाइट है यह अपने पास आती है 52 की एक आती है 60 की तो 52 की के अंदर यह 67 अमेंट पर जाता है यह जो है वो 67 रहेगा और 60 की अंदर यह 76 अमेंट रहता है कि यहां पर यह एक चुल में यह कोई नहीं पूछेगा आपको कि यह भी कोई नहीं पूछेगा 220 में आता है यह आपकी हाइट पॉइंट मसीन के लाता है जिसमें गाइस्ट्रोग मिलता है और इसमें जो लोकिंग होती इसको क्लैंप लोकिंग गूलते हैं यहां पर इसका उप्यूग अपन इस्टे इंटर लोकिंग होता है उसके अंदर करते हैं यह 130 केंपे से जिसमें ज्यादा इस पर यह गाड़ी चलानी है वहां पर इसका उप्यूग किया जाता है तो एक यह आपको पूछा जा सकता है कि जो जो होता है आपका वहां पर क्लिरेंस कितना होना चाहिए मिनिमुम वो 60 mm होना चाहिए जिव एच का होता है जंक्शन ऑफ रेल हैड वहां पर यह 60 mm का वहां पर गेप होना चाहिए इसमें एक क्विश्चन बनता आपका SSD लगता है और इसको कौन मैंटेन करता है तो SSD इसका फुल्फोम है spring setting device और यह 14 नमबर slipper के बीच में लगता है तो यह पीछे है और इसको engineering विवाग मैंटेन करता है इसका जो परपज होता है वो आपके देना होता है पहले आप यहां से देते यह जो फिर रोंक्त जाता था जो वह भी यहां से इसको अर्जश्ट किया जाता है यहां से 13 तो इसमें घाल यही पूचा जाता है यहिए पूचा जाता है कि इसमें इस्टोग कितने है तो 220 mm है टोटल और 220 में आपको बताए था यह कैसे चलता है 60 mm unlocking के लिए 100 mm आपका ठोगे लिए पॉईंट के टंगडिल को चलाने के लिए और 60 mm गहैं वापस आपका blocking के लिए रहता है यह टोटल करके आपका 220 mm का यहां पर जन्रेट करता है तो इसमें लिए पूछे जाते हैं और एक यह तो इसमें आपका अंसर हो जाएगा तेरा और चोदा नंबर स्लिपर इसका जो परपज है वो है आपका इसके भी पेरामेटर हुई है उसमें कोई चेंज नहीं है एक सो दस वोल्ड डीसी है प्रस्माइस पच्चीस है सता सो अक्रम है करन्ट थोड़ा सा इसमें वहां से है तो नॉर्मली वही लेंगे इसमें पांच पॉइंट तीन एंट और मेंग्जियों में आपकॉइंट पां सब्सक्राइब कोई चेंज नहीं है क्योंकि इसमें मोटर वही काम में लिए मोटर चेंज नहीं किया इलेक्ट्रिकली तो डिसी सिरीज स्प्लिट मोटर है में लिए तो इसका सब्सक्राइब पूचा जाता है वह थोड़ा देख लिए आपके इस तरह हाइए इसमें इंसुलेशन लगाता है तो दोनों तरब लगाता है आपका अगर ट्रेक सर्किट है वहांपक्त तो इसको होने सब्जाने सब्सक्राइब पांच में वाले टेस्ट के साथ ही करते हैं गोगीश टेस्ट के लाएगा 1.6 और 5 अमें नोगुगीश टेस्ट इसका विश्टी शेड्यूल वो सब होई है और बीसमें देखो अब्जेक्ट टैप्टेशन है तो क्या हो सकता है तो यह सिमेंस की पॉइंट मसीन है यह इसका इस्टो कितना है 143 यह लो थ्रश्ट मसीन का भी है एक्चर में 220 इसको यहां पूछना नहीं चीए था जनरली जब बात करेंगे 143 इसका अंसर हो जाएगा तो पॉइंट जो आपका सेट अंड लॉक कंडिशन में है उसमें क्या होता है तो सेट अंड लॉक नॉर्मल है तो यहां पर देखो नॉर्मल वर्ड आता है उसमें एंड इंड चीए और आर्सी आपका रहेगा तो एंड यह एंसी आर्सी जो है यह कंट्रोल कॉंटेट के लाते हैं ओपरेशन फील कंट्रोल होती है अब डिटेक्शन में भी एक्षिल में जहां पर नॉर्मल यह पन चोईस वोल्ट की सप्लाई काम में जहां पर सिमेंस ग्रूप लगया उसमें अब लीगी है तो सिमेंस पॉइंट मशीन में इंडिविजूल एक लोकिंग स्लाइड होती है आई रस में दो लोकिंग स्लाइड होती है और यह ध्यान लगना है कि साइमल्टेनिस पावर और मैनुवल ऑपरेशन प्रोटेक्ट करने के लिए क्या होता इसमें एक तो आपका क्रेंग हेंडल कट आउट कॉंटेक्ट और यह आपका लॉकिंग ऑफ क्रेंग हेंडल रहेगा यह स्टेसर मास्टर की कंडिशन उसमें होता कि इसका आंसर एंड़ हो जाएगा आयार इस्ट्राइप पॉइंट मशी में लॉकिंग कौन सी है रोटरी है पॉइंट पॉइंट इज नोट सेट एंड लॉक और बॉट ना तो सेट एंड नो है उसमें आपके एंसी और आर्सी दौनों कॉंटेक्ट बने रहेंगे अब यहां देखो कित्ती स्लाइट्स कैन वी यूज़ इलेक्ट्रिकल पॉइंट मसीन कित्ती मेंग्जिम स्लाइट आप काम में ले सकते हो तो मेंग्जिम स्लाइट आपकी चार रहेगी दो लॉकिंग की और दो डिटेक्शन की आप वर्यस डिटेक्शन कंट्रोल कॉंटेक्ट अबलेबल नाय एरस सिमेंस पॉइंट मसीन तो दो कंट्रोल कॉंटेक्ट होते हैं दो डिटेक्शन कॉंटेक्ट होता है फिर आपके डिटेक्शन कॉंटेक्ट कॉंट्ट कॉंट कॉंट से होंगे इसका काउंटिंग में बताया था और डिटेक्शन की जब बात करोगे तो तीन चार और साथ आख यापके टेक्शन कॉंटेक्ट के अंदर पांच एमें के साथ पॉइंट लॉग भी नहीं होगा फ्रिक्शन क्लस लिप करेगा डिटेक्शन कॉंटेक्ट मेंग नहीं होंगे इबी सी तीनों डिफ्रेंस बिट्विन नॉर्मल वर्किंग और अफ्रिक्शन करन्ट उसमें 0.5 एम्पेर से ज़्यादा होना चाहिए उसे कम नहीं होना चाहिए पावर सप्लाइट टुपॉइंट मसीन इस कंट्रोल सर्कृट सर्कृट लेवल पर ही कंट्रोल हो जाती है और मसीन के अंदर भी आपका मेकेनिकल कंट्रोल वहां से जोताव लोकिंग क्यों नहीं जाये हो ३ सगय को क्रैंग अंद फ्रवाज हो मैंने गये इस में पावर ऑटक है कि अ श्यादा नहीं होना चाहिए जब요 और में से ज्यादा है यानि दू ताइम से ज्यादा है। और फेज़ाद हैंक्तिकुक्तिकुटिकुक्तिकुलिए तोटल मूम्मेंट ड्राइव डिस्क के अंदर 278 चीकुटिकुटिकुलिए तो यह एक्चुल में एक सो साथ ओल्ड यह पुराने की साथ से दिया है अभी आपकी ए आती और 400 भी आती आयरेस में और सिमेंस के अंदर 160, 300, 403 आती है, सैट एंड लोक इन नॉर्मल तो इसमें आपका एंडी और रसी बनेंगी, इसमें देर नहीं रखा तो नन हो जायेगा, पॉइंट सैट एंड लोक इन नॉर्मल है, तो एंडी और रसी, प्रेनन हो जाएगा, तो इस तरह के इसमें questions आते हैं, तो यह आपका हो गया, CLS हो गया, फिर आपका